नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश Commodity Mahapanchayat में। और Commodity Mahapanchayat को हम लेकर आए हैं महाराष्ट्र के मराठवाड़ा इलाके में, जो हल्दी का देश का सबसे बड़ा बेल्ट है, जहां पर 30 से 40% हल्दी का उत्पादन जिस एरिया में होता है। और इस महापंचायत की शुरुआत हमने हल्दी के साथ इसलिए की है क्योंकि किसी भी शुभ काम की शुरुआत हल्दी से होती है। इसलिए जब हल्दी से शुभारंभ होगा तो हमारा महापंचायत देश देश में, देश के हर गांव तक, हर तालुके तक पहुंचेगा। इस मकसद से हमने शुरू किया है। और इस महापंचायत में आज अपने इस जागरूकता अभियान को लोगों तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ चार मेहमान स्टेज पर मौजूद है। हमारे साथ गुणवंत पाटिल जी हैं, एमएसपी कमेटी के मेंबर हैं और किसानों की बात रखते हैं, नेशनल लेवल पे रखते हैं, नेशनल मीडिया के जरिए रखते हैं। हमारे साथ जयप्रकाश जी हैं, जयप्रकाश लड्डा जी जेपी स्पाइसेस से आते हैं। अमित उपाध्याय हैं, NCDEX को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, और साथ ही नितिन चौहान हैं गोडा एफपीसी से। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया इस महापंचायत में शामिल होने के लिए। सबसे पहले गुणवंत पाटिल साहब, आप सबसे वरिष्ठ हैं, मैं आपसे ही शुरुआत करूंगा। एक्सचेंज का जो एक प्लेटफॉर्म है, इसको लेकर तमाम तरह की भ्रांतियां लोगों में फैली हुई है, लेकिन हम देश को एक 5 ट्रिलियन 10 ट्रिलियन इकोनॉमी की हमेशा बातचीत करते रहते हैं। इतनी बड़ी इकोनॉमी है, एक्सचेंज का प्लेटफॉर्म Farmers के लिहाज से कितना अहम है, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये, ये प्लेटफॉर्म बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। अभी आपको भले छोटा दिखता होगा, लेकिन ये फ्यूचर वाला बड़ा प्लेटफॉर्म है, क्योंकि APMC जैसी मंडियां अगले ज़माने में रहेगी मुझे ऐसा नहीं लगता है। जहाँ तक समाजवादी सरकारें थी, अलग-अलग सरकारें थी या शुरू में ऐसे मार्केट थे, लेकिन अभी जो नया मार्केट आ रहा है, ये मार्केट, यही मार्केट आगे चलेगा, क्योंकि जब से हमने डब्ल्यूटीओ पे साइन किया है उसके बाद हम वर्ल्ड मार्केट के बारे में सोचने लगते हैं। तो वर्ल्ड मार्केट में, मार्केट में जाने का ज़रिया यही है, यहाँ से ही वो रास्ता जाता है जो वर्ल्ड मार्केट को जुड़ता है। अगर हम पुराने मंडियों में अपना माल बेचते रहे तो जैसे 75 साल में चलता आया है वो ऐसा ही चलता रहेगा, अभी वो नहीं रहेगा। अभी ये जैसे अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने के बाद जो दुनिया में चेंज होने वाला है, एग्रीकल्चर मार्केट में तो कुछ चेंजेस हुआ नहीं। ये पहला मार्केट है, ये जो पहला प्लेटफॉर्म है जो एग्रीकल्चर मार्केट को रिफॉर्म्स की तरफ, बदलाव की तरफ लेके जाने वाला एक जरिया है, ये मार्केट है। इसलिए इसको डब्बा मार्केट वगैरह ऐसे बुरे नाम नहीं देते हुए ये एक नया मार्केट है। ये बड़ा रास्ता है किसान को मुक्ति की तरफ लेके जाने का, मुझे ऐसा लगता है।
ओके
और इसी मार्केट से ही हम रिफॉर्म्स की तरफ जा सकते हैं, ट्रेडिशनल मार्केट से हम कुछ नहीं कर सकते, मुझे ऐसा लगता है।
ओके, आपने बहुत ही अच्छे सुझाव दिए हैं कि ये रिफॉर्म की तरफ, सुधार की तरफ आपको ले जाएगा। एक नई चीज जो नई टेक्नोलॉजी है, नई टेक्नोलॉजी का खेती में आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके फायदे को अपनी खेती के लिए आप कैसे इस्तेमाल करके और उसको एक नई दिशा कैसे दे सकते हैं, इसके लिए जरूरी है। चलिए हल्दी की अब बात शुरुआत कर लेते हैं। हम ऐसे मार्केट में बैठे हुए हैं मराठवाड़ा के, जहां सबसे ज़्यादा हल्दी का उत्पादन होता है। अब शुरुआत नितिन चौहान जी आपसे करेंगे। आप किसान के बड़े तबके को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आपके एपीसी में आपसे बातचीत हुई थी तो आप कह, कह रहे थे कि पैंतालीस हजार किसान आपसे जुड़े हुए हैं। हल्दी के जो किसान हैं उनके लिए यहाँ पे सबसे बड़ी समस्याएं क्या है इस क्षेत्र की, फिर मैं उनको आगे ले जाऊंगा, उस समस्याओं को दूर कैसे करना है, इस पर बात करेंगे।
जी, प्रथमतः सबको नमस्कार। तो किसानों की समस्या ये है कि किसानों को अवेयरनेस लेवल में काम करना पड़ेगा हमें। जैसे किसी भी कमोडिटी की क्वालिटी खेती में बनती है, वैसे ही turmeric का बॉइलिंग हो, उसका ड्राइंग हो, इन चीज़ों को खेत में ही हम बनाते हैं। क्वालिटी का जो एरिया है वो उसके ऊपर किसानों को अवेयर करना ज़रूरी है। गाजरी लोखंडी का जो इशू यहाँ होता है ज़्यादातर NCDEX में यहाँ की हल्दी न लगने का मेजर कारण ये सामने आता है कि गाजरी लोखंडी का मात्रा यहाँ ज़्यादा होती है, तो उसके लिए किसानों का अवेयरनेस लेवल कम होता है, तो उनको अवेयर किया जाए। जैसे अभी अमित सर के माध्यम से मैं पिछले एक साल से इस बात को सुनते आ रहा हूँ, तो ये ज़रूरी है। ड्राइंग में भी हम किसानों को ड्राइंग करते समय उसका लेयर कितना ऊंचा होना चाहिए, उसकी जो, अ, क्वालिटी जो बनती है, अ, ड्राइंग के समय वो वहीं पर बिगड़ती है। तो ये चीज़ों में अवेयरनेस अगर हम करते हैं किसानों को तो यहाँ से भी क्वालिटी अच्छी बनेगी और माल NCDEX को हम दे सकेंगे यहाँ से।
ओके, कुल मिलाकर एक्सचेंज के आने से आपके पास जो आपके यहाँ पर अगर आपके क्षेत्र में एक्सचेंज अगर इतना एक्टिव होकर काम कर रहा है तो इससे आपको फायदा ये होने वाला है कि आपकी क्वालिटी और गुणवत्ता सुधरने वाली है, आपको बेहतर प्राइस मिलने वाले हैं। क्योंकि अगर आप गुणवत्ता सुधारेंगे, इंडस्ट्री के पैरामीटर्स के हिसाब से अगर आप प्रोडक्ट बनाते हैं, आपकी हल्दी अगर उस तरह की आती है तो डेफिनेटली आपको अच्छे भाव मिलेंगे, इंडस्ट्री आपके भाव को, भाव को बेहतर तरजीह देगी। आपके पास बहुत सारे इंडस्ट्री आते होंगे। जेपी लड्ढा साहब, आप क्या कहना चाहेंगे, क्या ज़रूरत है इस मार्केट को, क्या करने की ज़रूरत है? क्योंकि आप जिस तरह के प्रोडक्ट, जिस तरह की हल्दी यहाँ पे प्रोक्योर करते होंगे, खरीदते होंगे किसानों से, क्या उसमें कुछ बदलाव की ज़रूरत आपको लगती है?
NCDEX इस प्लेटफॉर्म के वजह से हमें फाइनेंशियल सिक्योरिटी मिल रही है। आज जो बिजनेस में चढ़ाव उतार हो रहे हैं उनसे हमें खुद को सेफगार्ड करने का एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिल रहा है।
जैसे कि आज हम फिजिकल मार्केट चौदह हज़ार के सर अराउंड चल रहा है और NCDEX पंद्रह हज़ार पाँच सौ चल रहा है। तो जैसा सात सौ खर्चा पकड़े, जैसे सात सौ रुपये का मार्जिन है, आज हमें ग्राहक नहीं लगता तो हम NCDEX के प्लेटफॉर्म पे अपना माल बेच सकते हैं और अपना प्रॉफिट मार्जिन सिक्योर कर सकते हैं।
बिल्कुल सही बात है। इनकी जयप्रकाश जी की बात को मैं आपको समझा दे रहा हूँ। ये कहना ये चाह रहे हैं कि जैसे ये ये किसान से माल खरीदते हैं, अब इनको बड़ी इंडस्ट्री को बेचना है, इनके मान लीजिए इनके एमडीएच है या कोई भी ओलम है, इंटरनेशनल बायर भी है, डोमेस्टिक बायर भी, घरेलू लेवल पे भी खरीदार होंगे और इंटरनेशनल बायर्स भी होंगे। अब इनके पास आपसे, आप किसान हैं, आपसे माल तो इन्होंने खरीद लिया, लेकिन अब इनको माल बेचना है किसी बड़ी इंडस्ट्री को, तो उनके क्वालिटी के हिसाब से उनको माल को बदलना पड़ेगा। तो कुछ दिन ये अपने स्टॉक में रखेंगे, भाव तो काफ़ी फ्लक्चुएट करेगा, हर दिन भाव चार पाँच परसेंट ऊपर या नीचे हो सकता है, दो तीन परसेंट, चार परसेंट। तो ये जो रिस्क है वो कम आप हेजिंग के जरिए कर सकते हैं। रिस्क मैनेजमेंट करने के लिए आपके पास इससे बेहतर और सस्ता विकल्प आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, वो है NCDEX का प्लेटफॉर्म। तो ये जरूरी है। ये कहना ये चाह रहे हैं कि इनके पास इन्वेंट्री तो है, स्टॉक तो है हल्दी का, पंद्रह हजार, मान लीजिए पंद्रह हजार की इनकी कॉस्टिंग है, एक अमूमन मैं वैसी फिगर बता रहा हूं। मान लीजिए कल अगर गिरकर चौदह हजार हो जाए या सोलह हजार हो जाए, दोनों तरह के रिस्क है, तो एक्सचेंज पे जाके इन्होंने शॉर्ट कर दिया, शॉर्ट पोजीशन ले ली, मंदी की पोजीशन ले ली, अगर गिर गया तो वहां से कमाई हो गई, अगर तेजी हो गई तो इनके पास इन्वेंट्री ऑलरेडी है, उससे कमाई हो जाएगी, वहां के पोजीशन को काट देंगे। तो ये एक फायदा है। अमित जी, ये प्लेटफॉर्म कितना अहम है, आप एक्सचेंज को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कैसे रिस्क मैनेजमेंट के लिए आपसे बताइए कितना अहम है?
पैनल पे हमारे सभी मेंबर्स का स्वागत और ऑडियंस में जितने भी लोग हैं आज मराठवाड़ा बेल्ट से उन सबका स्वागत है NCDEX और ET swadesh की ओर से। NCDEX जो प्लेटफॉर्म है ये एक डेरिवेटिव्स प्लेटफॉर्म है और डेरिवेटिव्स का प्लेटफॉर्म पूरा वैल्यू चेन इकोसिस्टम में जितने भी पार्टिसिपेंट्स होते हैं, चाहे वो फार्मर है, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है, फिजिकल ट्रेडर है या प्रोसेसर है, जो फिनिश प्रोडक्ट को बनाते हैं, हर किसी का अलग-अलग रिस्क होता है, चाहे वो प्राइस रिस्क हो, चाहे वो इन्वेंट्री रिस्क हो या बेसिस का रिस्क हो। एक्सचेंज एक ऐसा प्लेटफॉर्म लोगों को मुहैया करवाता है जिसमें अलग-अलग पार्टिसिपेंट्स अपने हर तरह के रिस्क को मिटिगेट कर सकते हैं। जैसे लड्डा जी ने बताया कि आज उनका इन्वेंट्री का रिस्क है या प्राइस का रिस्क है, तो प्राइस रिस्क उनका कैसे वो मिटिगेट कर सकते हैं हेजिंग के तौर पे। अब हेजिंग प्लेटफॉर्म को लोग एज अ प्रोक्योरमेंट भी यूज करते हैं, हेजिंग प्लेटफॉर्म को लोग एज प्राइस रिस्क भी यूज करते हैं। मान लो मैं कोई फिजिकल ट्रेडर हूं और मैंने फार्मर से आज माल खरीदा और उस माल को बनाने के लिए मुझे 10 से 15 दिन का समय लगता है, जैसे इन्होंने बताया कि किसी एक्स वाई जेड कंपनी को ये माल सप्लाई करते हैं या किसी पाउडर मैन्युफैक्चर को ये माल सप्लाई करते हैं, तो इनको जो क्वालिटी प्रोड्यूस करना है या क्वालिटी जो इनको माल इकट्ठा करके उसको सॉर्टिंग, ग्रेडिंग, क्लीन करके, पैकेज करके या हैंड पिकिंग करना होता है, उसमें 10 से 15 दिन का समय जाता है। और जैसा कि आपने अभी डिस्कस किया कि इन 15 दिनों में प्राइस फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा होता है, बिकॉज अराइवल का सीज़न होता है, आवक शुरू हो जाती है, जब सप्लाई मार्केट में आना शुरू हो जाता है तो प्राइस में हमको वेरिएशन देखने को मिलता है। और इसी प्राइस रिस्क से सबसे बड़ा रिस्क उनको होता है जो प्रोसेस कर रहे हैं उस माल को अपने सप-, सप्लायर को देने के लिए। उस पीरियड में वो, जैसे आपने बताया, एक्सचेंज पे हेज करके चल सकते हैं। उन्होंने शॉर्ट पोजीशन क्रिएट किया तो, अ, अगर भाव नीचे गिरता है हज़ार रुपया तो वो अपने कोर एक्टिविटी पे फोकस कर सकते हैं। और जब एक्चुअल जब उनका ऑर्डर डिलीवरी पे, जब उनका कंटेनर लोड होके सप्लायर को माल जा रहा है, उस वक्त जब उनको पेमेंट वहां से रिसीव हो जाता है वो अपना पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। सिमिलरली अगर मान लो मैं कोई मसाला पाउडर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हूं और मुझे अराइवल सीजन में ये डर लगता है कि भाव किसी भी कारण के वजह से भाव बढ़ जाएंगे, जिसके वजह से मेरी प्रॉफिट मार्जिन को दिक्कत आ सकती है, तो मैं एक्सचेंज प्लेटफॉर्म पे बाइंग करके चलूंगा। बाइंग करने से मेरा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रिस्क कवर ये हो जाता है कि मैंने नीचे के भाव में माल को खरीद लिया। अब अगर किसी भी कारणवश अगर भाव मार्केट में ऊपर चला जाता है, जो अराइवल की क्वालिटी है, क्वालिटी खराब हो गई या अनइवन बरसात हो गई या किसी अनइवन सर्कमस्टेंस के वजह से सप्लाई में आने में देरी हो गई, ऐसे सिचुएशन में हमने हमेशा देखा है कि मार्केट में प्राइस वॉलेटिलिटी होती है और जितने भी मार्केट के, चाहे वो बाय साइड या सेल साइड के पार्टिसिपेंट्स होते हैं, वो इस वॉलेटिलिटी को कवर करने के लिए एक्सचेंज में या तो बायर या सेलर बन के आते हैं और इसी तरीके से वो अपने रिस्क को मिटिगेट करते हैं।
अच्छे से समझा दिया अमित जी कि किस तरह से, जिस तरह की आपकी पोजीशन है, अगर आपके पास इन्वेंट्री है तो उस इन्वेंट्री के रिस्क को कैसे कम कर सकते हैं, क्योंकि भाव गिरने का डर रहेगा, आपके पास माल पड़ा हुआ है। अगर आपको लगता है कि भविष्य में आपको माल खरीदना है तो आपको डर रहता है कि कहीं माल महंगा ना हो जाए, तो उसके हिसाब से भी आप यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं। तो दोनों तरह की चीजें, दोनों तरह के रिस्क को आप कम करने के लिए आपके पास एकमात्र विकल्प NCDEX का है, तो ये फायदा है। लेकिन बहुत सारे फार्मर से अमित जी मैंने यहाँ पे बातचीत की थी, तो उनका कहना यही था कि वो जब भी यहाँ पे माल डिपॉजिट करते हैं तो उनके माल की क्वालिटी को लेकर चिंता होती है, क्योंकि रिजेक्शन के चांसेस क्या होते हैं, तो वो रिजेक्शन कम हो, उनके लिए आप क्या सुझाव देना चाहेंगे, उनको क्या करना चाहिए और क्या करने की जरूरत है। और एफपीओ से भी के जो रिप्रेजेंटेटिव है उनसे भी मैं ये सवाल पूछूंगा कि वो किसानों को इस मामले में जागरूक क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि बॉयलिंग से लेकर ग्रेडिंग, पॉलिशिंग, ड्राइंग सारे प्रोसेस में जब तक आप किसानों की मदद नहीं करेंगे फिर तब तक उनका माल अवेयर, तब तक उनके माल रिजेक्ट होते रहेंगे। तो इस मामले पर आप क्या कहेंगे एक्सचेंज की तरफ से सर?
सो, अगर आप देखेंगे पिछले पाँच से सात सालों में मराठवाड़ा जो बेल्ट है ये धीरे धीरे आज इंडिया का सबसे बड़ा प्रोडक्शन बेल्ट बन चुका है और अभी जो लेवल ऑफ अवेयरनेस किसानों में आनी चाहिए वो धीरे धीरे हर साल हमने उसमें इम्प्रूवमेंट होते हुए देखा है। ये हमेशा एक शिकायत रही है कि यहाँ पे जो माल है वो डिपॉजिट नहीं होता है, बट उसका कारण है कि कुछ क्वालिटी पैरामीटर्स पे यहाँ पे जो प्रोडक्शन होता है वो प्रोडक्शन पैरामीटर पे जो माल खरा नहीं उतरता। फिजिकल ट्रेडर्स ने बहुत बार कोशिश की है माल लगाने के लिए। इनफैक्ट मैं लास्ट ईयर का आपको बताऊंगा कि लास्ट ईयर जो भी फिजिकल ट्रेडर्स ने यहाँ पे हमारे W D R A accredited warehouse में अपना माल डिपॉजिट किया था, लैब टेस्टिंग की रिपोर्ट के बाद हमने देखा था कि 19-20 परसेंट का फर्क था और उस क्वालिटी पैरामीटर को लेके एक्सचेंज ने काफ़ी कदम भी उठाए थे। फॉर एग्जाम्पल जो आ, हल्दी में अनबॉइल्ड वाला जो पैरामीटर होता है, गाजर तोंड या लोखंडी जिसे कहते हैं, जो 0.3 परसेंट था उसको हमने बढ़ाकर 0.5 परसेंट किया। और इस बार हम ये कोशिश करेंगे आ, कि अगर उस पैरामीटर को हम पूरी प्रोडक्ट एडवाइजरी कमेटी के थ्रू अगर इस पैरामीटर को थोड़ा सा और कुशन दे सके, इस कुशन देने से कितनी ज़्यादा मात्रा में लोग और हम उनको मोटिवेट करें कि वो आके अपना माल डिपॉजिट करें, उनका माल यहाँ पे पास हो और वो NCDEX प्लेटफॉर्म पे पार्टिसिपेट करें। रही बात किसानों की, विश्वमोहन जी बगल में हमारे बैठे हैं नितिन चौहान जी जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं गोदा फार्म एफपीसी से, और पिछले एक डेढ़ साल से हम उनके साथ में जॉइंटली काम कर रहे हैं। हमारी जो एफपीओ टीम है इस साल भी अभी जो आवक आने वाली है उस आवक के हार्वेस्ट प्रोसेस में उनके साथ जितने भी 35-40 हज़ार किसान हैं उसमें से हमने पाँच छः गांवों को आइडेंटिफाई किया है जिसमें हमारी एफपीओ टीम किसानों को जाके पूरा प्रोसेस समझाएगी, सिखाएगी, ताकि ये जो हल्दी है जो पैरामीटर पे रिजेक्ट होते हैं उस पैरामीटर को हम सही तरीके से सुधार सकें, उस पैरामीटर पे माल पास हो, जब मंडी में माल आए जो फिजिकल ट्रेडर है उस माल को खरीदे और खरीदने के बाद जब वो आगे सॉर्टिंग, ग्रेडिंग, क्लीनिंग और ढंग से पैकेजिंग करके NCDEX पैरामीटर के हिसाब से माल लाएगा तो डेफिनेटली आगे माल पास होना चाहिए।
ओके, यानी क्वालिटी पैरामीटर्स पे लगातार राहत दी जा रही है ताकि आपके माल रिजेक्ट ना हो। अमित जी, एक मैं वापस से नितिन जी के पास जाऊंगा, उससे पहले अमित जी आपसे एक और छोटा सा सवाल मैं करना चाह रहा हूं। एक तो डिपॉजिट तो बहुत आसान होता है कि किसान गए, माल एक्सचेंज के प्लेटफॉर्म पे जमा किया, वेयर हाउसेस में जमा किया, आपको पैसे मिल गए। अगर रिजेक्ट हो गए तो दिक्कत अलग है, लेकिन अगर माल जमा किया, उसके अलावा भी आपके पास हेजिंग के विकल्प है। अगर ऑलरेडी अगर आपके पास माल है तो उसके बदले में आपको डिपॉजिट करने की जरूरत नहीं है, आप माल को बढ़ने दीजिए उसके दाम, उसके बदले हेज कर लीजिए, आप कोई शॉर्ट पोजीशन बना लीजिए। जरूरत थोड़ी है कि हम एक्सचेंज के पास ही माल जमा करेंगे। इसमें कुछ और पॉइंट ऐड करेंगे आप अमित जी?
बिल्कुल विश्व मोहन जी, पिछले साल हमने देखा कि काफ़ी सारे फाइनेंशियल प्लेयर्स को हमने इस मार्केट से इंट्रोड्यूस भी किया था और उन फाइनेंशियल प्लेयर्स ने यहाँ पे माल डिपॉजिट करने की प्रक्रिया को शुरू किया और सेटिस्फैक्ट्री रिपोर्ट भी आया। और जब माल यहाँ पे डिपॉजिट नहीं हुआ तो उन्होंने नॉन डीमैट जिसे कहते हैं, यानी जो गोदाम NCDEX में एक्रेडिटेड नहीं है, जो प्राइवेट वेयर हाउसेज हैं, उन्होंने यहाँ के ट्रेडर से फिजिकल में माल खरीदा। माल खरीद के उन्होंने नॉन डीमैट में माल रखा, यानी जो गोदाम प्राइवेट है, पर्सनल है, वहाँ पे उन्होंने उन गोदाम में वो माल रखे और एक्सचेंज पे हेज करके चले और उन्होंने जो भी उनके बिजनेस में मुनाफा और कमाना था उन्होंने वो कमाया। बट जैसा कि आपने बताया कि एक्सचेंज पे काम करने के लिए सिर्फ आपको डीमैट में माल लगा के काम ही करना है, ऐसा विकल्प जरूरी नहीं है, ये एक मिथ है। आप नॉन डीमैट में भी माल लगा के यहाँ पे हेज करके चल सकते हैं। इनफैक्ट आज एक्सचेंज पे जितने भी, अ, अ, एफ पी ओज रजिस्टर्ड है उसमें से करीब करीब 540 प्लस एफ पी ओज हमारे साथ रजिस्टर्ड हैं, 11 लाख फार्मर हैं, उसमें से, अ, करीब करीब 50 से 60 एफ पी ओज ने 22 राज्यों में से हमारे प्लेटफॉर्म पे काम किया है, करीब 13 कमोडिटीज में काम किया है। और ये राज्य हैं महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी, तेलंगाना। तेलंगाना में तो पूरा turmeric बेल्ट पे ही काम हुआ है। और आगे भी हमारी ये आशा रहेगी कि जितने भी एफ पी सीज हैं यहाँ पे मराठवाड़ा में, उन सबके साथ में हम मिलके काम करें और किसानों तक अवेयरनेस ग्राउंड लेवल पे लेके जाए, ताकि ये जो दिक्कत है इसका सोल्यूशन कर सके।
किसानों को अवेयर करने की जरूरत है। तो कई सारे किसानों से बात हो रही थी कि ऑप्शंस के कॉन्ट्रैक्ट, आपके एक्टिव कॉन्ट्रैक्ट हैं यहाँ पे मसालों में, उसका दायरा कैसे बढ़ाया जा सकता है, कैसे वहाँ पर पार्टिसिपेशन बढ़ाया जा सकता है, उस फ्रंट पे कुछ आप डिटेल्स बताएँ, ऑप्शंस में कैसे भागीदारी कर सकते हैं और उस, उसको लेकर कैसे जागरूकता यहाँ पे बढ़ाई जाए। क्या आप कुछ आगे इस तरह के कुछ प्रोग्राम और करेंगे इस तरह के?
सो, NCDEX ने पिछले 3 सालों में काफ़ी सारे प्रोग्राम्स यहाँ पे ऑर्गेनाइज किए हैं, स्पेशली, अ, अवेयरनेस प्रोग्राम सारे किसानों के साथ में हमने, अ, नांदेड़ मंडी में किया हुआ है, बसमत मंडी में किया हुआ है, हिंगोली में किया हुआ है। हमारी जो एफपीओ की टीम है वो एक्सक्लूसिवली जितने भी एफपीसीज यहाँ पे रजिस्टर्ड है, उन एफपीसीज के जितने भी सीईओ या डायरेक्टर्स या एमडी होते हैं, उनके साथ मिलके ये ऑप्शंस का अवेयरनेस प्रोग्राम हम करते हैं कि कैसे एक किसान पुट ऑप्शन को बाय करके यहाँ पे एक्सचेंज प्लेटफॉर्म पे अपने रिस्क को मिटिगेट कर सकता है। हम किसानों तक और फिजिकल ट्रेडर्स तक ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं कि आपको NCDEX platform को एक इंश्योरेंस प्रोडक्ट की तरह के से देखना है। आपका जो कोर एक्टिविटी है, चाहे वो आप किसान हो तो आप, आपका एक्टिविटी है किसानी करना, जो फिजिकल ट्रेडर है उनका काम है फिजिकल में माल प्रोक्योर करना, प्रोसेसर को माल सप्लाई करना, सप्लाई सेंटर पे माल सप्लाई करना। बट जब आप अपने कोर एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं उस टाइम पे आपको NCDEX पे जब आप हेज करके चलते हैं तब आप अपने रिस्क को एक इंश्योरेंस कवर की तरह एक छोटा सा प्रीमियम देके पुट ऑप्शन बाय करके चलते हैं कि मान लो अगर भाव मार्केट में नीचे चला जाता है तो आप एक्सचेंज में पुट ऑप्शन बाय करके आप यहाँ पे अपना माल डिलीवर कर सकते हो। उसके लिए आपको एक छोटा सा प्रीमियम देना होता है। और इस तरीके के अवेयरनेस सेशन हमारी जो बिजनेस टीम है, हमारी जो प्रोडक्ट टीम है, एफपीओ टीम है, वो ग्राउंड लेवल पे डे इन डे आउट काम कर रही है। और मैं लोगों को, जैसे अभी आ, सर ने बताया कि मार्केट को कनेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। पिछले साल भी हमने फाइनेंशियल प्लेयर्स को इस मार्केट से अवगत कराया था। यहाँ पे फिजिकल में लोगों ने बाइंग किया हुआ है, सो बायर इस मार्केट में ऑलरेडी आ चुके हैं। जो बायर एक ज़माने में सांगली में, इरोड में और निज़ाम में जाते थे, आज वो सारे financial player buyer Marathwada belt में आ रहे हैं। आज जितने भी वैल्यू चेन पार्टिसिपेंट्स हैं वो मराठवाड़ा में आ रहे हैं। और ये पूरा जो इकोसिस्टम है, ये इसका, इस इकोसिस्टम का ग्रोथ इसीलिए हो रहा है क्योंकि ये सारे इकोसिस्टम के प्लेयर जो वैल्यू चेन पार्टिसिपेंट्स हैं ये हमारे साथ जुड़े हैं और आपके साथ जुड़ना चाहते हैं, इस मार्केट को ग्रो करना चाहते हैं। इसमें आपको छोटा सा एग्जांपल देना चाहूंगा सर। जैसे आप अगर एक किसान हो, आज आपका जो सोइंग का सीजन शुरू होगा वो आपका जून मई से, मई एंड से, मई जून जुलाई ऑनवर्ड्स हल्दी का सोइंग शुरू होता है। अब हम पिछले साल का एग्जाम्पल अगर लेते हैं तो पिछले साल के एग्जाम्पल में 6000 अराइवल के टाइम पे भाव था और भाव ये गया 18,000, 18,000 से भाव आया 12,000 और फिर ये भाव फ्लक्चुएट होता हुआ आज अगर हम देखेंगे आज का स्पॉट मार्केट का हाजिर में भाव 14,000 से 15,000 के रेंज में है। आज जब कोई भी किसान जब सोइंग में जाता है तो किसान के लिए सबसे बड़ा रिस्क क्या होता है? वो रिस्क होता है प्राइस रिस्क, कि आज मैं सोइंग करूंगा, मैं एफर्ट लूंगा, मैं सीडिंग करूंगा, मैं उसमें खाद डालूंगा, पानी डालूंगा, पूरे साल भर मेहनत करूंगा और जब अगले साल मार्च 2025 में अराइवल आएगा उस वक्त मेरी उपज का दाम क्या मिलेगा। यहां पे आपका प्रश्न NCDEX या क्वालिटी नहीं है, यहां पे आपका जो प्रश्न है कि क्या मुझे आज जो 15,000 स्पॉट के दाम को देख के मैं हल्दी की turmeric के क्रॉप को सेलेक्ट करके इसमें सोइंग करूंगा अगले 10 महीने की मेहनत में, क्या मुझे मार्च में 15,000 मिलेगा, 20,000 मिलेगा या 6,000 मिलेगा? ये सबसे बड़ा रिस्क है। सो प्राइस वॉलेटिलिटी को आप कैसे मिटिगेट करोगे, वो NCDEX के थ्रू करोगे। इसके लिए आपके पास दो उपाय हैं, या तो आप फ्यूचर में बेच के चलोगे। आज अगर मान लो फ्यूचर का अप्रैल वायदा साढ़े पंद्रह हजार है और जून वायदा सोलह हजार है, तो आपने सोलह हजार पे लॉक कर दिया, बट आपका अराइवल कब आने वाला है? आपका अराइवल अगले मार्च में आएगा। तो जब अगले मार्च का कॉन्ट्रैक्ट होगा या जो भी अप्रैल का या अगले जून का कॉन्ट्रैक्ट होगा, उसके लिए आप क्या करोगे? आप अप्रैल वायदा बेच के चलोगे।
आपने पंद्रह हजार पे लॉक कर दिया प्राइस। अब प्राइस कहां पे भी जाए, अब अगर प्राइस बीस हजार जाता है तो आप एक्सचेंज के अपने पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर दोगे, और फिजिकल में अगर बीस हजार का भाव मिल रहा है तो आप अपने माल को, उपज को मार्केट में जाके क्वालिटी के अनुसार आपको जो प्राइस मिलेगा वो मिलेगा। बट एटलीस्ट आपका जो प्राइस का रिस्क था आपने साढ़े पंद्रह हजार को लॉक कर दिया। ये तो हो गया फ्यूचर की बात। अब जैसे हम इंश्योरेंस लेते हैं, बीमा कराते हैं अपने हेल्थ का, अपने टू व्हीलर का, अपने मोबाइल फोन का, अपने कार का, उसके लिए हमको एक प्रीमियम देना होता है। ऑप्शन में आप पुट ऑप्शन बाय कर सकते हैं एक्सचेंज प्लेटफॉर्म पे। पुट ऑप्शन बाय करने के लिए आपको एक छोटा सा प्रीमियम देना होगा। मान लो आपने एक लॉट लेने के लिए पांच सौ रुपया प्रीमियम दिया, एक एग्जाम्पल के तौर पे पांच सौ रुपए में दे आपने साढ़े पंद्रह हजार का प्राइस लॉक कर दिया। अब, अब आप अपने खेती में लग जाइए, मन लगा के अपना खेती करिए। जब आपका हार्वेस्ट पीरियड आएगा उस वक्त आपके पास दो ऑप्शन होगा, क्या मुझे साढ़े पंद्रह हजार एक्सचेंज में बेचना है या मुझे मार्केट में अच्छा दाम मिल रहा है या सेम दाम मिल रहा है तो मैं एक्सचेंज में जाके बेचूं या फिजिकल मार्केट में बेचूं। तो आपने इंश्योरेंस पॉलिसी एक पुट ऑप्शन का छोटा सा प्रीमियम पे करके अपने उपज के दाम को लॉक कर लिया सर। और ये लॉक करने के लिए आपको उस वक्त जब आप सोइंग करते हो तब आपको एक्सचेंज का क्वालिटी या डिलीवरी नहीं देखना है, आपका माल लग रहा है ये नहीं देखना है, आपको ये देखना है आप अपने रिस्क को कैसे मिटिगेट करते हो, आप अपने रिस्क को कैसे लॉक करते हो।
तो कोशिश यही है, इसलिए NCDEX आपके लिए काम कर रहा है, तो आप अपने किसानों के लिए, अपने तालुका के लिए, गांव के लिए, जिले के लिए काम कीजिए, यही हमारी कोशिश है। और आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे इस महापंचायत में आए। पाटिल सर, जयप्रकाश जी, अमित जी और नितिन चौहान जी, आप लोग यहाँ पर आए। शुक्रिया आप सभी मेहमानों का और सभी किसान बंधुओं का, हमारे जितने भी F P O, A P Cs के जितने भी मेंबर्स, रिप्रेजेंटेटिव्स यहाँ पर है, आपका सभी को बहुत बहुत प्रणाम सर।